नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. होली फाल्गुन पूर्णिमा 20 मार्च को है और इसी दिन होलिका दहन भी मनाई जाएगी। दोस्तों, इस दिन तमाम तरह के टोने टोटके किए जाते हैं, ये तो आपको पता है, पर कहीं आप इस टोटके का शिकार ना हो जाएं, इससे बचने के लिए आप क्या करें, ये हम बतलाने की आज कोशिश कर रहे हैं। कुछ चीज़ें हैं जिसका आप परहेज करके जीवन में आनंद से रह सकते हैं और इन टोने टोटकों से बच सकते हैं। सबसे पहली बात तो इस दिन बच्चों को ध्यान से देखते रहिए और उन्हें हिदायत दें कि किसी भी व्यक्ति के द्वारा दी गई सफ़ेद चीज़ों को ना खाएं, ना ही लें। सफ़ेद चीज़ों में ही टोटके किए जाते हैं। इसके साथ ही अपना हो या गैर हो, किसी से भी सफ़ेद वस्तु लेकर नहीं खाने हैं। किसके मन में क्या छिपा है ये आजकल की दुनिया में कोई नहीं जानता। लोग अक्सर दूसरों का भाग्य चुराने में लगे रहते हैं, तो ऐसे में इन चीज़ों से बचिएगा। दूसरी बात, कोई आपसे आपका वस्त्र मांगता है, खासकर पहने हुए, तो कभी मत दीजिए। पुराने भी आज के दिन कम से कम मत दीजिए, किसी और दिन आप दे सकते हैं, क्योंकि पहने हुए वस्त्र में भी लोग टोने टोटके करते हैं। तो होलिका दहन के दिन आप इन चीज़ों से बचिएगा, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और तीसरी चीज़, कहीं भी निकलते हैं घर से बाहर तो सर को ढक कर रखिए। आप पुरुष हैं टोपी पहन लें, रुमाल बांध लें, महिला हैं तो चुन्नी दुपट्टा जो भी अवेलेबल है ज़रूर सर पे रखें। ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सर खुला रहने के मतलब है टोने टोटका का असर जल्दी होना। और इस दिन बालों को भी खुला, आप महिलाएं लड़की हैं तो मत रखिएगा, खासकर ये बहुत ज़रूरी है। इन तीन चीज़ों को अपनाकर आप सुरक्षित रह सकते हैं। हम फिर मिलेंगे।